और इस वाग बड़ी खबर आ रही है जिस बड़ी खबर पर हमारी नजर बनी हुई है ये बड़ी खबर नागपूर से नागपूर मुंबई दुरंतुवा एक्सप्रेस की है जिसकी चार बोगिया पट्रे से उतर गई है और ये तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं चार बोगिया पट्रे से उतरी है नागपूर मुंबई दुरंतुवा एक्सप्रेस की जो गटना गरस्त हुई है गटना का शिकार हुई है चार बोगिया पट्रे से उतरी सुबह छे बचकर चालीस मिनट पर ये हादसा हुआ छे बचकर चालीस मिनट पर इस ट्रेन में ये द रहा और लोगों को ये देखिए हर दरफ जहा नज़र जा रही है नीचे जमीन पर वहाँ पानी ही पानी है और ये देखिए ये जो ट्रेन का निचला हिस्सा है वो दिखाई दे रहा है ये नाकपूर मुंबई दुरंतुवा एक्सप्रेस जिसकी चार बोगिया पट्री से उ उतर गई और जो उपरी पर्त पर लोग सो रहे थे वो नीचे गिर गए उनको चोटे आई है अब लोगों को बाहर निकालने का काम चल रहा है सुबह सुबह ये हादसा हुआ है हादसा भी कुछ यात्रियों के खायल होने के खबर है और चार डिबे पट्री से उतरे नाकप लोग सो रहे थे और तस्वीरे भी हम आपको लगाता दिखा रहे हैं और अभी भी ABB News समादाता सरीता कौशिक से जब बात हुई उन्होंने कहा कि यहाँ पर बारिश हो रही है ये देखिए किस तरह से ये जो पूरा इलाका है और ये जो पट्री से उतरी हुई बोगिया ह वो हम आपको दिखा रहे हैं आसपास नीचे अगर आप देखेंगे जमीन पर तो पानी है मिट्टी पूरी तरह से गीली दिखाए दे रही है ट्रैक पर सरीता बता रही थी कि पानी है ट्रैक आगे का नजर नहीं आ रहा है और ये वो लोग जो इस ट्रेंट से सफर करे थे सरीता कौशिक भी हमारे साथ जुड़ गए हैं सरीता ये शुरुआत में जो तस्वीर सामने आ रही है वो हम देख रहे हैं कि क्या अभी भी वहाँ पर बारिश हो रही है कुछ लोग हमें वहाँ पर दिखाए दे रहे हैं कितने लोग घायल हुए है क्या है पूरी जानकार को हुआ तब जादातर लोग ये अपने बर्थ पर सोए हुए थे जबरदस्थ बारिश बाहर हो रही थी और एक जोर का जटका लगा उसमें जो सामने के तीन से चार डिपे थे वो डीरेल हो गए एहम बात ये है कि ये बद्बे भले ही पत्ली पर से नीचे आ गया हो लेकि उसकी वजह से उपर की बर्थ पर सोए हुए लोग ये बीचे गिर गए कई लोगों को छोटी छोटी जटने यहां पर हुई है लेकिन माइनर इंजूरीज या इंजूरीज के ज्यादा यहां पर अभी कुछ पता नहीं चला है लोग बाहर आकर जैसे लोगों ने देखा त देखा वाश आउट हो गया है बह गया है ये पा नहीं चल रहा था जो लोग है वो माइनर इंजूरीज के साथ है लेकिन पीछे से डिबो से भी लोगों को उतारा जा रहा है ट्रेन को खाली किया जा रहा है जो अधिकारी गन वहाँ पर पहुंचे हुए रेन्वे के वो ट प्रश्राइब दूज़ा रही थी वह था कि लोग यह देखना चाह रहा है कि यह एक्सिदेंट कहा हुआ है हम कहां पसे हैं लेकिन इंदे मुखना चलने की वज़े से लोगों का GPS नहीं चल रहा था यह पता नहीं चल रहा था कि वो लोग यह हाथ का कहा पर हुआ है तो कई सरी की मुखने वहाँ पर लोगों के सामने थी लेकिन शायद अभी चब जो उन स्टेटल एक्सिदेंट वहाँ पर नहीं है यह शायद इसमें की सब्सक्राइब खबर है जी सुरीता आप और जानकारी जुटाईए और जानकारी लेकर सरीता फिर से हमारे साथ की वहाँ पर जो लोग थे उनको पता ने चल पा रहा था शुरात में की वो कहां पर हैं कहां पर उनकी ट्रेन के जो डिब्बे हैं वो पट्रे से उतरे हैं चुकि सुबह का हादसा था सुबह छे बच कर चालेस मिनट का लोग सो रहे थे और आपको ये भी बता दे कि अभी भी यहां पर बारिश हो रही है कल्यान के पास ये हादसा हुआ है एक और ट्रेन हादसा पट्री से उतर गई है चार बोगिया नागपूर मुंबई दुरंतो एक्सप्रेस की और इससे पहले यूपी के दो हादसे हमने देखे और एया में हादसा हुआ मुजफर नगर के ख आतार बनी हुई है ये है एबी बी नियूज आपको रखे आगे